कई बार हम अपने गार्डन में बहुत ही सुंदर और बहुत अच्छे प्लांट्स लेकर आते हैं, काफ़ी मन से उन्हें लगाते हैं और कुछ ही दिन बाद उस पर ऐसे white bugs देखने को मिलते हैं। इन्हें मिली बग कहते हैं और ये बहुत ही घातक होते हैं। ये धीरे धीरे अपनी ग्रोथ करते हैं और एक गुच्छा बिल्कुल फंगस की तरह फैल जाते हैं। और जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं, ये चींटियाँ इसको खा रही हैं। ऐसा देखने में लगता होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर बात करें इसके पीछे की रियलिटी के बारे में तो ये चींटी और मिलीबग में बहुत ही अच्छा भाईचारा होता है। मिलीबग प्लांट्स के कोने में जहाँ पर जॉइंट्स होते हैं, वहाँ या फ्लावर्स में या फिर पत्तियों के पीछे चिपक कर प्लांट को खाते हुए एक हनी टाइप का प्रोडक्ट निकालता है। एक हनी जैसा लिक्विड जिसको चींटियाँ खाती हैं और इस भाईचारे के बदले में चींटियाँ मिलीबग को देती हैं प्रोटेक्शन, ताकि दूसरा कोई भी ऐसा कीड़ा मिलीबग को ना खा सके। और यहाँ देख सकते हैं ये पूरा का पूरा झुंड, आप समझ लीजिए चींटियों के लिए होगी दावत। कई ऐसे इंसेक्ट्स भी होते हैं जिन्हें मिलीबग्स को खाना बहुत पसंद है, जैसे कि लेडी बग। लेडी बग इनको बिल्कुल कुरकुरे की तरह खा जाता है और चींटियाँ इसके बदले में देती हैं प्रोटेक्शन, ताकि लेडी बग जैसा कोई भी इंसेक्ट यहाँ पर ना आ सके और इनको कोई भी नुकसान ना पहुँचाए। तो इस भाईचारे के बीच में हम अपने पौधे को नुकसान तो नहीं कर सकते, इसीलिए पौधे को बचाने के लिए मैंने कई तरह के इंसेक्टिसाइड्स, कई तरह के कीटनाशक का प्रयोग किया, लेकिन होता ये था कि mealybugs के लिए कीटनाशक बिल्कुल खिलौने की तरह था और हम कितने भी तरीके का कीटनाशक इस्तेमाल कर लें, लेकिन बाद में ये उनसे बच जाते हैं, अपने आप को पता नहीं किस तरीके से मॉडिफाई करते हैं और ये हर तरह के कीटनाशक के लिए तैयार रहते हैं। लेकिन काफ़ी ज़्यादा research करने के बाद, गूगल पे पढ़ने के बाद और कई बार ट्राई करने के बाद एक सक्सेसफुल तरीका जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो है, तो चलिए देखते हैं क्या है। तो मैं यहाँ भगाने के लिए इन लोगों को एक तरीका अपनाता हूँ, जिसमें मैंने शैम्पू लिया है एक एम एल और ये पानी लिया है मैंने, ये लगभग डेढ़ सौ एम एल पानी होगा और इस शैम्पू को मैं इस बॉटल में मिला दूँगा और फिर उसके बाद धीरे धीरे इस पानी को मैं स्प्रे करता हूँ और सारे वाइट mealybugs भाग जाते हैं। जैसा कि हम इस वीडियो में देखेंगे, मैं ये टहनी तोड़ कर ले आया हूँ क्योंकि वहाँ पर काफ़ी ज़ोर से हवा चल रही थी, जिससे कि ये पानी रुकता नहीं इस पर। तो अब मैं इस पानी को धीरे धीरे इस पर स्प्रे करूँगा और फिर टाइम लैप्स में देखते हैं क्या होता है।
तो जैसा हम सब देख रहे हैं, साबुन वाले पानी ने इन पर काफ़ी अच्छे से असर किया है और इंसेक्टिसाइड्स या फिर कीटनाशक हम कितने भी प्रकार का डाल दें, इस पर कोई भी असर नहीं करता। और इन लोगों के लिए कीटनाशक बिल्कुल वैसा ही है जैसे हम लोग अपने बालों को साबुन से धोते हैं। तो कीटनाशक इन पे बिल्कुल बेकार है। साबुन का पानी अगर आप डालते हैं तो बहुत जल्दी असर करेगा। तो ये टाइम लैप्स वीडियो है तो ये बहुत फास्ट फॉरवर्ड आपको दिखेगा, लेकिन ये बहुत स्लोली मूवमेंट करते हैं और काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन ये बहुत जल्दी भाग जाते हैं। ये वीडियो एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी, तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, comment.